हेलो एब्रिबरडी नमस्ते आज की ये रिडिंग रिक्वेस्टेड है इसमें कहा गया है कि लव लाइफ में जिससे आपने डिल किया आपके लवर या बिलविट के साथ ये मोशन्स आपने रखे उनके साथ उनकी मैरीज कहीं और हो चुकी है ऐसे में as a well-wisher आप जानना चाहते हैं कि मैरीज से लेकर अब तक कैसी situations रही है प्रजेंट situation और feelings क्या है और further उनके साथ क्या होने वाला है तो यहां बताई हुई situations अगर आपको लगता है actually आपके person की है तो फिर इस reading को as a guidance देख सकते हैं इससे आपको थोड़ा clarity बिल सके कि कि आपके person की life में क्या चल रहा है जानने के लिए आप relax रहे, comfortable रहे, think of your person उन्होंने अपने mind पे रखे जानने के bottom of the dick में four of swords है इसका मतलब है कि कुछ painful situation तो आपके person की life में रही है the sun present उनकी situation को describe कर रहा है जो बताता है कि जो भी painful situation रही है या health issues अगर रहे हैं किसी तरह के आपके person की life में तो वो remove होने वाले हैं बहुत ही जल्द इस वक्त आपके person की लिए जो obstacle है that is nine of vents ये nine vents है जो आपके person के around हैं ये पता रही है कि आपके person जिन लोगों के बीच है वहाँ काफी aggression में है क्योंकि ये जो persons है ये इनके लिए favorable नहीं है तो ये as an obstacle आया है आपके person के लिए ये आपके person का subconscious mind है night of pentacles जो की उनके past को शो कर रहा है past में किसी वजहा से कुछ darkness आपके person की love life में रही है background yellow है चीज़ें ठीक थी बट किसी तरह से कुछ negativity आ गई थी relationship में आपके person की तो इनके subconscious mind में इनका past अब तक है three of vents, four of vents तो जिस वक्त marriage हुई थी this was good, ये ठीक है क्योंकि three of vents दिखाता है right time को marriage होना जो था इस person का वो एक right time पर ही हुई है इनकी life में दोनों vents की energy है और दोनों बहुत positive card है but three of vents साथ-साथ ये भी दिखाता है कि एक wind को आपके person ने hold किया और two winds एक आप और एक आप के person खुद पर ध्यान नहीं दिया और decision लिया marriage का situations meanwhile क्या रही है king of cups seven of swords के साथ आया है तो king of cups बताते हैं कि जो आपके person ने imagine किया था love life को लेकर के emotions को लेकर के seven of swords बताता है वैसा तो बिलकुल भी नहीं हुआ है emotional satisfaction तो नहीं रहा है इसी वज़ा से आपके person के mind में उनका past है बट वो ऐसे person से घरे हुए हैं कि कोई decision नहीं लेना चाहते हैं नहीं ले सकते हैं the sun card उनकी personality हो सकती है आपके person काफी positive person हो सकते हैं साथ-साथ sun present है तो good news भी है अगर किसी तरह के health issues उन्हें है तो वो भी remove होंगे now starting from here हम five cards लेंगे जो आपके person की present immediate future, long future और distant future को बताएंगे साथ-साथ एक card है जो उनकी लिये उनकी life में जो भी unexpected है उसे बताएगा कर्टिबंट है ऑ्पके ऑ्रण हो कि कि रहने है प्लाएवाफब नहाधा कि भी उनकी प्लाएवज dive bottom of the deck में the magician है जो की एक तरह से universal प्लानिंग को शो कर रहा है इस जगह पे present ठीक नहीं है आपके परसन इस वक्त completely tied up है पंधे हुए है immediate future भी उनका nine of swords है जो बता रहा है कि किसी तरह की anxiety अभी चलने वाली है कुछ समय और long future में आपके person nine of pentacles अपनी personality को improve कर रहे हैं अपने finances पर work कर रहे हैं लेकिन यहां देख सकते हैं single है single है it means marriage होने के बाद भी वो अपनी feelings को तो अब तक share नहीं कर सके हैं अपनी wishes को share नहीं कर सके हैं जो कि यहां भी देखा जा सकता है king of cups with seven of swords distant future में confused हैं किसी बात को लेकर आपके person की life में कुछ unexpected है that is two of cups यह unexpected है it means आपके person की life में जिससे यह अपनी harmony feel करते हैं emotional freedom feel करते हैं उस person से income come across हो सकता है because bottom of the day में the magician भी है तो यह किसी universal strategy को represent कर रहा है इस वक्त एक new beginning हो सकती है आपके person की life में as far as emotions are concerned eight of swords और nine of swords उनकी present और long immediate future में हैं यह बता रहे हैं कि किसी तरह का कुछ गलत आपके person ने अगर किसी के साथ किया है past में तो यह उनके करमास हो सकते हैं जो उनको repay करने हैं long future में nine of pentacles बताता है कि अपनी wishes को वो किसी से share नहीं कर पा रहे हैं और इसलिए confused हैं कि अपनी life में what to do क्या किया जाए unexpectedly वो अपने lover से मिलेंगे यह sure है time की बात की जाए तो यहाँ पर at least nine to ten months इस situation में लग सकते हैं जब आपके person कुछ और भी सोच रहे हैं let's try to qualify कि distant future में what is your person confused about किस बारे में यह confused है second chakra archangel aerial है है qualification में with all tied up archangel aerial creativity को show करती है all tied up third party situation को बताता है तो जो भी third party situation है जिस वजह से आपके person tied up है फिलाल भी tied up है तो उसे remove करने के लिए कुछ plan कर सकते हैं number 36 important है और उसके बाद कुछ action अपनी life में ले सकते हैं so this is all going on यह सब चल रहा है आपके person की life में even in future आप एक question कर सकते हैं अपना एंजल के guidance के लिए एंजल के answer के लिए या इसे prediction भी कह सकते हैं एंजल का perfect timing ask your angels all right so perfect timing से मतलब है फिलाल जो भी situations आपके person की life में चल रही है जो भी लेकिंग्स चल रहे हैं perfect timing आने पर यह सब दूर भी होंगे और archangel Ariel इन्हें एक नया direction भी देंगी life में आपने अपने लिए कुछ सवाल किया है तो उसके लिए भी answer है perfect timing आने पर आपके साथ भी चीजें ठीक होंगी thank you so much take care